पहले अरुण जी के पास जाना चाहता हूं क्योंकि हम ये समझना चाहते हैं पहले कि ये मुद्दा है कितना बड़ा। तो अरुण जी, हमें ये पता लगा कि आपके फोन पर भी ये प्रश्न पत्र जो था वो आ गया था और आपने इसकी आवाज जो सबसे पहले उठाई कि ये इम्तिहान जो है लीक हो गया है। तो जरा हमारे दर्शकों के लिए थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा कैसे ये पूरा जो है आपको लगता है ये नेक्सस काम करता है, जो पेपर आउट करता है, लीक करता है, और बच्चों के ऊपर क्या बीतती है जब ऐसा कुछ होता है।
सौरभ जी शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपका आभार प्रकट करूंगा कि आपने बच्चों के लिए जो है अपनी आवाज़ उठाई और हमें यहाँ पे मंच प्रदान किया। देखिए, ये जो पेपर था सत्रह अठारह शिफ्ट में दो पालियों में हुआ था, सुबह की और शाम की। सत्रह की शिफ्ट का भी पेपर की आउट होने की जब खबरें थी, लेकिन हम इस बात को मानने को तैयार नहीं थे, क्योंकि हमें लगता था कि जिस प्रकार की शासन व्यवस्था भी यूपी में है तो ये कोई ना कोई अफवाह होगी। तो सत्रह वाली खबर को मैंने अवॉइड किया। मेरे पास सुबह अठारह की शिफ्ट में एक पेपर आया और वो कई छात्रों ने मुझे भेजा था, तो मुझे लगा कि ज़रूर कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हुई है, इसलिए वही जो पेपर था मैंने वो अपने टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट किया। लेकिन जब वो मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर हमने चेक किया तो वो पेपर उससे मैच नहीं किया। लेकिन सबसे बड़ी अचंभे की बात यह थी कि वो पेपर उसी दिन 18 की पाली का इवनिंग शिफ्ट का निकला और हूबहू प्रश्न उसमें से मैच हुए। इसका मतलब ये एक बहुत बड़ा साजिश थी इसके पीछे, यानी बहुत बड़ा कोई गैंग काम कर रहा था जिन्होंने इस पेपर को लीक किया है। और ये देखिएगा कि वो पेपर जो मैंने सुबह डाला वो शाम की शिफ्ट में आया है और वो पेपर बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास ऑलरेडी मौजूद था। कुछ ने मुझे कहा कि सर ये हमें सत्रह को ही प्राप्त हो गया था, मतलब अट्ठारह को परीक्षा शाम को होने जा रही है और वो पेपर अगर मॉर्निंग में आ जाता है या उससे एक दिन पहले आ जाता है तो बहुत बड़े पैमाने पर ये कहीं ना कहीं चूक नजर आती है। लेकिन हम फिर भी इस बात का धन्यवाद करेंगे कि मुख्यमंत्री ने स्वयं इसमें संज्ञान लिया और इस पेपर को कैंसिल कर दिया, क्योंकि लाखों भविष्य का, बच्चों के भविष्य का सवाल था। लगभग 48 लाख बच्चे इस परीक्षा में अपीयर हुए थे और हम भी ये मानते थे कि इतने बड़ी शासन में जो प्रशासन में जो चूक हुई है, हम इसकी उम्मीद नहीं कर रहे थे, क्योंकि हमने पेपर से पहले बच्चों को मोटिवेट किया था, गाइड किया था कि इस बार की जो परीक्षा रहेगी वो बिल्कुल फेयर रहेगी। परीक्षा बहुत बड़ी है, लगभग पाँच साल के बाद इतनी संख्या में परीक्षा आई है। और आपको ये जानना बता दूं मैं कि लगभग एशिया की सबसे बड़ी भर्ती थी इस बार की, साठ हजार चार सौ जो है इसमें भर्तियां थी। तो बड़ी संख्या में आवेदन इस छात्रों ने यहाँ पे किया था और छात्र न्याय की मांग कर रहे थे। फाइनल उनके साथ न्याय हुआ है, लेकिन असली न्याय मैं तभी मानूंगा जब इस परीक्षा को पुनः, जैसे सरकार ने कहा है वो छह महीने के अंदर कराए, लेकिन वो दोबारा भी एक फेयर सिलेक्शन हो और इस प्रकार की जो घटनाएं हैं वो ना हो, क्योंकि बच्चे बड़ी आस लगाए बैठे हैं और यही चाहते हैं कि जल्द से जल्द से जल्द उनका यूपी में सिलेक्शन हो।
हम्म, हम्म। जी ठीक। अच्छा, हमारे साथ एसएससी अड्डा से पवन मोराल जी जुड़ रहे हैं। पवन जी स्वागत है आपका, और अनुराग जी भी आ चुके हैं हमारे साथ। अनुराग जी आपका बहुत स्वागत है। तो जी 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 जी।
जी सर, धन्यवाद।